क्या सेल्टोस को लॉंच हुए और्मोस 3 साल होने आये हैं जब स्टार्ट में सेल्टोस लॉंच हुई थी तब वो क्रेटा से भी ज्यादा सेल्स ला रही थी बट जब क्रेटा का फेसलिफ्ट आया जिसमें पैनलमिक्स जन्रोफ एंड कई सारे फीचर्स एड हुए उसके बाद और्मोस हर महीने क्रेटा के सेल्स सेल्स से ज्यादा हुए है बट अब इस साल याने कि 2022 में सेल्टोस का भी न्यू फेसलिफ्ट आने वाला है और रिसेंटली कई सारे लिक्स एंड रिपोρ्ट्स से नीू सेल्टोस के बारे में कई सारी चीजे रिफील हुई है तो इस वीडियो में हमनीू सेल्टोस में क्या-का चेंजस होंगे New Seltos की price क्या होगी और वो कब तक launch होगी उसके बारे में बात करेंगे सबसे फ़ले बात करते हैं exterior की अगर बात करें front bumper की तो एस पर link images New Seltos में new tiger nose grill मिलेगी and headlight का setup भी split way में मिलेगा and LED DRL भी अभी के Seltos से different मिलेगी and अगर बात करें roof की तो अब तक Seltos ही उसके segment में एक AC car बची है जिसमें normal छोटा sunroof आता है but new facelift Seltos में आपको बड़ा panoramic sunroof पी दिया जाएगा and new Seltos में आपको नए style के new 18 inch alloy wheels भी देखने को मिलेंगे and rear से clear changes तो अब तक spy नहीं हुए but as per camouflage images rear में आपको new revise, LED tail light and थोड़ा उठा हुआ rear bumper मिलेगा उसके सिवा exterior में कोई extra new features या changes देखने को नहीं मिलेंगे और अगर बात करें interior की तो interior में आपको new color scheme and new dashboard design मिलेगी जिसमें आपको new 10 inch की infotainment touch screen मिलेगी जो हमने recently किया केरेंस में देखी है and new Seltos के higher आपको fully digital instrumental cluster भी देखने को मिलेगा इसके सिवा interior में कोई new changes या features add नहीं होंगे बट अभी मिल रही ही Seltos वाले सारे features तो already होंगे ही जिसकी ventilated seats, wireless charger, air purifier, blind spot monitor, heads up display, etc. बट एस पर सम रिपोर्स, new Seltos में ADAS वाले features भी मिलेंगे जिससे वो MG Ester and XEV 7W से compete कर पाए बट ADAS में level 1 या level 2 के features मिलेंगे वो अब तक sure नहीं है बट emergency braking, lane keep assist and adaptive cruise control जैसे features आने के chances हाई है और अगर बात 3 engine की तो यहाँ पे आपको कोई changes देखने को नहीं मिलेंगे आपको same 3 engine options मिलेंगे 1.5 litre naturally aspirated petrol engine, 1.4 litre turbo charge petrol engine and 1.5 litre turbo diesel engine बट safety wise अब Seltos में safety improved मिलेगी अब तक Seltos में higher variants में 6 cervix आते थे बट face lifted Seltos में आपको lower variant में भी 4 या 6 cervix का option मिलेगा और उसकी सिवाए ADAS वाले features एड होने से passive safety भी थोड़ी improve होगी और अगर बात करे launch rate की तो Kia Seltos का face lift mid 2022 यानी की June-July 2022 के आसपास launch होगा और new Seltos के expected price अभी के Seltos से up to 1 leg तक ज़्यादा होगी तो ये थी सारी information अब कमी Kia Seltos face lift के बारे में क्या आप इस कार का wait कर रहे हो और आपको क्या लगता है new Seltos वापस से क्रेटा को टक्कर दे पाएगी आपका opinion हमें comment section में जरूर बताएगा बस आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे next वीडियो में और जाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दिजेगा और उस bell icon button को दबा दिजेगा Thank you